अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को ज़रूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके नमस्कार वबसक्राइब के खास कारकाव में आप सभी का स्वागत है तालिबान ने अफगानिस्तान पर कबजा तो कर लिया लेकिन देश का खाली खाजाना देखकर उसके खोश उड़ गए हैं अपनी कुरूरता के लिए मशूर तालिबान के नेता आजकल देश देश खूम कर समर्थन मांग रहे हैं अन मांग रहे हैं कंबल मांग रहे हैं दवाई मांग रहे हैं पैसा मांग रहे हैं तालिबान को यह भी चिंता है कि कब तक भूखे पेट उसके लड़ाके मैदान में डटे रहेंगे तालिबान के सामने एक और आयस के बढ़ते आतंकी हम लोग को को रोकने की चुनौती है तो दूसरी और भूख और सर्दी से बेहाल जनता की मदद कैसे की जाए यह उसके समझ नहीं आ अमेरिका ने भले अफगानिस्तान को अधर में छोड़ दिया हो लेकिन संट राष्ट्र समेथ अंतरास्ट्री समधाय अफगानिस्तान की जनता की बेहाली को देखते हुए उसकी मदद के लिए आगया रहा है वाकई यह मदद जल्दी नहीं की गई तो अफगानिस्तान के हा अगवानिस्तान का घबराना स्वाभाविक भी है क्योंकि उसकी योजना थी तालिबान के जरिये कश्मीर में आतंकबाथ फैलाने की लेकिन तालिबान को भी अच्छी तरह समझ आ रहा है कि अफगानिस्तान की मुश्किल समय में मदद भारत ही कर सकता है इसलिए तालिवा प्रतिनिधी मंदल रूस की राज़ानी मौस्कों में एक भारती प्रतिनिधी मंदल से मुलाकाट कर विभिन महत्पूर मुद्धों पर चाकी बैठक में भारत ने युद्ध से प्रभावित अफगानिस्तान को व्यापक मानविय साहता प्रदान करने की इच्छा व्यक्त की और खुद को इसके लिए पूरी तरह से तैयार भी बदाया रिपोर्टों के मताबिक विदेश मंत्राले के पाकिस्तान अफगानिस्तान प्रगोस्ट के संट सचीव जेपी सِंग्के नेत्रटों में भारती प्रती इनिदी मंडल ने नेताओं से मुलाकात की भारती प्रती मंडल रूसके निमंत्रण पर में भाग लेने के लिए वहां गया था माना जा रहा है कि भारत के पुराने और सबसे भरोसे मन्द दोस्त रूस नहीं नई दिल्ली को तालिवान से वारता के लिए मनाये था तालिवान के प्रवक्ता जबिहुल्ला मुजाहित ने इस बैठक के बाद एक संशिप्त बयान में कहा है कि दोनों देशों के प्रतिनिधी मंडल के बीच यह बैठक मौस्को समेलन्स से इतर को भी बता दें कि तालिवान के साथ भारत का पहला आपचारिक संपर्क 31 अगस्त को दोहा में हुआ था हलांकि इस सब्ता बुद्वार को हुई यह बैठक तालिवान द्वारा पिछले महीने अंत्रिम मंत्री मंडल की घोशना के बाद दोनों पक्षों के बीज पहला आप अपचारिक संपर्क था भारत विकत में भी अफगानिस्तान को बुन्यादी धांचे के साथ-साथ मानुए साहता प्रदान करता रहा है और अब खादान की मदद कर सकता है इस पैठक के बारे में तालिवान के प्रोक्ता जवियुल्ला मुझाहित ने कहा कि दोनों पक्षो और ने नौंबर में अफगानिस्तान के मुद्वे पर एक बैठक करने की घोशना की है इसके लिए उसने पाकिस्तान इरान उजबेकिस्तान ताजिकिस्तान चीन और रूस के सुरक्षा सलाकारों को अमत्रित किया है हाला कि अभी यह देखना भागी है कि पाकिस्तान इस न कानवी आधार पर और एक अच्छा पढोसी होने के नाते मदद जारी रख सकता है तालिवान भी जानता है कि और कोई देश चो एक उर्पे की भी मदद दे रहा है उसका कोई न न कोई स्वार्थ है लेकिन भारत तब भी निस्वार्थ भाव मदद करता रहा जब अफगान पाकिस्तान भारत और तालिबान की बैठक की खबरों से इतना घबर आया कि उसके तो जैसे होशी उड़ गए इस पैठक के अगले दिन ही पाकिस्तान के विदेश मंतरी शाह मेहमूत कुरेशी और खूफिया एजनसी आईयसाई के प्रमुक फैज हमीद भागे भागे के नेतरित वाली अफगानिस्तान की अंतरिम सरकार के साथ वार्ता करने के लिए काबल पहुंच गए इस एक दीवसी यात्रा के दौरान पाकिस्तानी प्रतिमिधि मंदल ने अफगानिस्तान के कारेकारी विदेश मंतरी अमीर खान मुत्तकी और अन्य तालिवानी नेताओ के साथ वार्ता की पाकिस्तानी नेताओं किस वार्ता को तहरान में अगले सप्ता होने वाली अफगानिस्तान और रूस के पडूसी देशों के विदेश मंतरियों की वैठक से पहले काफी एहम माना जा रहा है रूस ने अब तक क्या किया वहीं रूस ने भी अफगानिस्त शापित करने के लिए वर्षों तक काम करता रहा वैसे इस तरह कि किसी भी संपूँ से संपर्क रखना रूस के कानून के तहत दंडनी है लेकिन रूसी विदेश मंत्राले ने मुद्दे पर मिरोधा भास से संबंदित सवालों का जवाब देते वे कहा है कि अफगानिस्तान म में मदद के लिए तालिवान से बात करना आवशक है हम आपको यह भी बता दें कि गत अगस्त में अफगानिस्तान पर तालिवान का कबजा होने के बाद अन्य देशों से इतर रूस ने वहां काबूल स्थित अपने दूतावास को खाली नहीं किया और तभी से इसके राज संग रास्टों के प्रतेनिदी भी शामिल हुए शवी क्यों सुधारने में लगा है तालिवान दूसे और यह भी लग रहा है कि अंतरास्टे इस तरपर समर्थन जुटाने की कवायद में जुटे तालिवान ने अपनी शवी बदलने की योजना बनाई है इस बात के संकेत इससे भी मिलते हैं कि संग्त रास्ट के एक वरिष्ट अधिकाई ने कहा है कि तालिवान ने उन्हें बताया है कि वे जल्द ही यह खोशना करेंगे कि सभी अफगान लड़कियों को माध्यमिक स्कूलों में पढ़ने की इजाजत होगी पिछले सब्ता काबुल की यातरा प मुक्तरपूरू में कुंदुच और दक्षिन पस्टी में उरोजगान में पहले ही माध्यमिक स्कूलों में लड़कियों को पढ़ने की इजाजत है उन्हें कहा कि तालिवान के शिक्षा मंत्री ने उन्हें बताया है कि वे सभी लड़कियों को छटी कक्षा से आगे अपन से वंचित कर दिया गया था और उनके काम करने और सारजुरिक जीवन पर रोख लगा दी गई थी बराल अब देखना होगा कि अफगान संकट का पुरी दुनिया क्या हल निकालती है और यह भी देखना होगा कि संकट के समय तालिबान जो अपना बदला रूप दिखा रहा है कि संकट दूर हो जाने पर कहीं वह अपना पुराना राद रूप तो नहीं अपना लेगा